Hello guys, welcome back to another video. Guys, अगर आपने नया मोबाइल लिया है, पहले वाले मोबाइल में अगर आप al rajhi bank का मोबाइल एप्लीकेशन यूज़ कर रहे थे तो आप नए वाले मोबाइल में कैसे, यानी आपका पुराना मोबाइल खो गया है या ख़राब हो गया है, आप नया मोबाइल लिए उसमें al rajhi bank का एप्लीकेशन चालू करना चाहते हैं तो क्या प्रोसेस है। तो देखिए, एप्लीकेशन जो है पहले गूगल प्ले स्टोर से आपको ले लेना है। उसके बाद कुछ इस तरह का ओपन करिएगा तो इंटरफेस आएगा, गेट स्टार्टेड का ऑप्शन मिल जाता है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा। लेफ्ट साइड ऊपर में आपको लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे क्या करना है, लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिल जाता है, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर अपना सबसे पहले इकामा नंबर डालना है। इकामा नंबर डालने के बाद जो आपका पुराना पासवर्ड था वो डालना है। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। अभी आपका ऑलरेडी एक डिवाइस जो है रजिस्टर है, तो यहाँ पे न्यू डिवाइस में रजिस्टर हो रहा है, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए इस तरह का ऑप्शन आएगा, activate using activate using another device और रिसीव ए कॉल, इस तरह का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो आपको रिसीव ए कॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, ठीक है। तो अब आपको क्या होगा, al rajhi bank की तरफ से एक कॉल आएगा, तो इंतज़ार कर लीजिएगा, कॉल आएगा, ठीक है। उस कॉल को आपको रिसीव करना है और साथ ही साथ एक मैसेज भी आएगा जो फोर डिजिट का, उसमें पासकोड रहेगा, वो पासकोड आपको याद रख लेना है, ठीक है। जैसे देखिए कॉल आ चुका है, ठीक है, तो हम इसको रिसीव करते हैं। तो जैसे ही रिसीव करिएगा तो रिसीव करने के बाद ये कुछ इंस्ट्रक्शन देगा कि आप जो है न्यू डिवाइस में अपना al rajhi bank का एप्लीकेशन रजिस्टर कर रहे हैं। तो रजिस्टर सक्सेसफुल करने के लिए कुछ नंबर बताएगा, हर बार अलग अलग नंबर बताता है, यहाँ पर एक बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मुझे आठ दबाने के लिए बोल रहा है, मैंने आठ दबा दिया। उसके बाद ये कॉल जो है thank you बोल के डिस्कनेक्ट नहीं होगा। यहाँ पर फिर जो आपको पासकोड जो आया है ना, जैसे देख सकते हैं सिक्स टू ज़ीरो टू मेरा यहाँ पे पासकोड आया है, यानी पासवर्ड आया, तो वो भी इंटर करने के लिए यहाँ पे बोलेगा आपको, तो वो जो है आपको इंटर करना है, ठीक है। उसके बाद ये पासकोड अगर आप सही डालेंगे तब जाके वो जो है कॉल डिस्कनेक्ट हो जाएगा। कॉल जैसे डिस्कनेक्ट हो जाएगा आपका डिवाइस रजिस्टर हो जाएगा। आपको यही सिंपल सा प्रोसेस करना है। उसके बाद फिर से सेम प्रोसेस करना है, लॉगिन वाले ऑप्शन पर जाना है, इकामा नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है, आपका लॉगिन हो जाएगा। देख सकते हैं जैसा कि यहाँ पे लॉगिन हो चुका है मेरा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे हम पासवर्ड उसे डाल दिए, उसके बाद लॉगिन किए तो लॉगिन मेरा हो गया सिंपली। अब एक चीज़ और यहाँ पर जान लीजिए, लॉगिन विथ एमपिन कैसे कर सकते हैं, ये भी चीज़ सीख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे मैं दूसरा चीज़ भी बताने वाला हूँ कि देखिए यहाँ पे क्या होगा कि जब जब आप खोलेंगे तो आपको पूरा पासवर्ड डालना होगा, तो पासवर्ड बड़ा होता है। यहाँ पर जो है एमपिन पाँच डिजिट का होता है वो, तो आपको क्या करना होगा, फिर से लॉगिन वाले ऊपर प्रोफाइल वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा हुआ क्विक लॉगिन विथ एमपिन, यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिल रहा है ना, तो आपको क्या करना है, इस वाले ऑप्शन को यहाँ पर इनेबल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक नीचे टर्म एंड कंडीशन, उसको एक्सेप्ट करके रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर आप पाँच डिजिट का नंबर चूज़ करेंगे जो आपको अच्छा लगे।
फिर से वही नंबर इंटर करना है एम पिन के लिए। तो चलिए मैंने डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉल मी नाउ का ऑप्शन आएगा, उसको सिंपली आपको क्लिक करना है, ठीक है। देखिए al rajhi bank में आप कुछ भी करेंगे ना तो एक कॉल आएगा वेरिफिकेशन के लिए, ठीक है। तो आपको वेरिफिकेशन के लिए कॉल रिसीव करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे एम पिन हम रजिस्टर कर रहे हैं तो एम पिन रजिस्टर करने के लिए एक कॉल आएगा कि यहाँ पे देखिए कॉल आ चुका है, तो इसको रिसीव करेंगे। अब यहाँ पे बोलेगा कि आपने जो है एम पिन के लिए रिक्वेस्ट किया है, ठीक है। तो अब एक दबाइए तो क्या होगा, आपका एम पिन रजिस्टर हो जाएगा, दो दबाइए तो कैंसिल हो जाएगा। तो एक दबाया, मेरा देखिए मैसेज भी आ चुका है कि हमने एम पिन से लॉगिन के लिए सक्सेसफुल रजिस्टर कर लिया। उसके बाद गो टू डैशबोर्ड है, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद फिर से लॉग आउट करके लॉगिन करिएगा तो अब जो है आपको पासवर्ड डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि एम पिन डाल के आप लॉगिन हो जाएंगे आसानी से। जैसे मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, al rajhi bank का एप्लीकेशन ओपन किया, उसके बाद यहाँ पर वेट कर लेंगे। उसके बाद देखिए लॉगिन का ऑप्शन ऊपर मिल रहा है, उसको क्लिक किया। उसके बाद देखिए डायरेक्ट एम पिन का ऑप्शन आ गया। पहले क्या है, पासवर्ड डालने का ऑप्शन आ रहा था, अभी डायरेक्ट एम पिन डालने का ऑप्शन आ रहा है। तो एम पिन डालेंगे तो आप सक्सेसफुल लॉगिन हो जाएंगे।